हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करेंगे बिग बैश लीग जो हमारी एक और प्रीमियम सीरीज है, one of the most profitable series में से एक है, उसका मैच नंबर चार होने वाला है। आज के दिन में आज टोटल दो मैचेज आपको देखने को मिलेंगे। एक आपको ये देखने को मिलेगा, उसके बाद आपको यहाँ पे एक और मैच देखने को मिलेगा, यानी दोनों ही मैचेज में आपको हमारी बड़ी विनिंग देखने को मिलेगी। स्टार्टिंग के मैचेज में हम लोग कम इन्वेस्टमेंट करते हैं, धीरे धीरे अपने इन्वेस्टमेंट को इंक्रीज करते हैं, अल्टीमेटली सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करके सबसे ज़्यादा प्रॉफिट हम लोग अर्न करते हैं। आपने इसके जस्ट अपोजिट लोगों को देखा होगा जो फैंटेसी गेम खेलते हैं, ड्रीम इलेवन खेलते हैं, वो स्टार्ट करते हैं ज़्यादा पैसा इन्वेस्टमेंट करके, या तो पूरा हार जाते हैं या तो पूरा जीत जाते हैं। अगर जीत जाते हैं तो फिर वो लिमिट को और बढ़ाते जाते हैं, बढ़ाते जाते हैं, और अल्टीमेटली जब सीरीज ख़त्म होने वाली होती है उस समय तक तो उनके पास इन्वेस्टमेंट करने के लिए पैसा ही नहीं बचता है, प्रॉफिट में रहने की बात तो दूर की है। तो आपको हमेशा कुछ नियम है, उसके अकॉर्डिंग फैंटेसी गेम में चलना होता है। इसीलिए फैंटेसी गेम में जब भी बड़ी विनिंग की बात आती है, Saga Flashback का नाम नंबर वन पे आता है। अब यहाँ पे जल्दी से बात कर लेते हैं वेन्यू एंड पिच रिपोर्ट की। तो आपको ICC T twenty world cup तो याद ही होगा, मेलबोर्न क्रिकेट ग्राउंड जहाँ की फाइनल मैच खेला गया था, इंडिया और पाकिस्तान का जो पहला मैच हुआ था वो भी यहीं पे खेला गया था। तो उसको आपको तो अच्छे से आपके माइंड में वो प्रिंट होगा किस तरीके से वहाँ स्कोर बना था, किसने क्या विकेट लिया था, तो इसमें आपको कुछ बताने की ज़रूरत है नहीं। एमसीजी में हो रहा है। अब मैं ऑल ओवर इसके स्टैट्स बता देता हूँ, एक्चुअल में यहाँ होता क्या है। यहाँ पे रन बनाना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है, पहली चीज़। पेसर्स को यहाँ पे मदद मिलती है। जो भी टीम टॉस जीतती है पहले बैटिंग करने का फैसला ले सकती है। हाँ, अगर स्टार्टिंग में पेसर्स को मदद होगी पिच पे तो हो सकता है कि पहले टॉस जीतने वाली टीम बॉलिंग भी ले सकती है। तो बैटिंग बॉलिंग से उतना फ़र्क नहीं पड़ता है, बस आपको ये याद रखना है। यहाँ पर रन बनाना थोड़ा डिफिकल्ट होता है, पेसर्स को अच्छी मदद मिलती है। यहाँ भी आपने देखा बहुत ज़्यादा स्कोर नहीं बना, 160 टारगेट इंडिया ने चेस कर लिया था, लेकिन काफ़ी मुश्किल से किया था। आठ बॉल में अट्ठाईस रन चाहिए थे, याद होगा आपको वो मैच। एंड इसके बाद एमसीजी में और भी मैचेज यहाँ पे खेले गए थे वर्ल्ड कप में, जैसे कि ये मैच खेला गया था, यहाँ भी ज़्यादा स्कोर नहीं बना था। इसके अलावा एमसीजी में आपको सारे स्कोर वैसे याद होंगे, मैं आपको दिखा देता हूँ फिर भी जल्दी से। मैं आपको बिग बैश लीग का भी दिखाऊंगा कि इस मैदान पे last year Big Bash League पे किस तरीके से रन बने थे, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा अभी। फ़िलहाल के लिए मैं डायरेक्टली आपको इसी एप्लीकेशन पे यहाँ पे थोड़े ज़्यादा रन बने थे because India का जिम्बाब्वे के साथ मैच था, तो 186 बना लेते थे। तो कमज़ोर टीम और स्ट्रॉन्ग टीम के बीच में जो मैचेज होते हैं उसको हम लोग कंसीडर नहीं करते हैं। यहाँ देख सकते हो, यहाँ भी ज़्यादा स्कोर नहीं बना था, पाँच विकेट से इंग्लैंड ने जीतने के लिए भी उन्नीस ओवर खेल लिए थे, यानी यहाँ पर रन बनाना डिफ़िकल्ट है। इंग्लैंड ने आपको पता है कि इंडिया को किस तरीके से हराया था दस विकेट से। एडिलेड एक बैटिंग पिच है, वहाँ पे आसानी से हरा दिया था, लेकिन यहाँ पे एक सौ अड़तीस रन बनाने के लिए उन्नीस ओवर लग गए थे इनको। यहाँ पे last year Big Bash League में क्या हुआ था, यहाँ पे आप देख सकते हो कि फ़ाइनल मुकाबला आपको देखने को मिला था।
जहां आपको क्या देखने को मिला था, 171 रन बना था। ये वाला एमसीजी में नहीं हुआ था, मेलबोर्न है, एमसीजी नहीं है ये। यहाँ पे ये वाला मुकाबला आप देखो, सिडनी थंडर और एडिलेड स्ट्राइकर के बीच में जो मैच हुआ था, यहाँ पे 184 बनाया था, 178 ही बना पाई थी, 6 रन से मैच को जीत गई थी। लेकिन बिग बैश लीग में आप देखोगे तो यहाँ रन बनते हैं एमसीजी में, लेकिन इंटरनेशनल मैचेज में ज़्यादा रन नहीं बनते हैं। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो टोटल यहाँ पे जो विकेट्स गिरे थे, ज़्यादा विकेट्स नहीं गिरे थे, 6 विकेट गिरे थे, जिसमें कि पेसर्स को ज़्यादा विकेट मिले थे। ये स्पिनर है। इसके अलावा सेकंड इनिंग में आप देख सकते हो यहाँ भी पेसर्स को विकेट मिले हैं ज़्यादा, तो यहाँ पे पेसर्स को ही ज़्यादा विकेट्स मिलते हैं। पहले बैटिंग करने वाले टीम का अच्छा रिकॉर्ड है जीतने का। इसके अलावा यहाँ पे देख सकते हो मेलबोर्न के में हुआ था, लेकिन ये अलग स्टेडियम है। ये वाला जो एलिमिनेटर मुकाबला ये भी एमसीजी में ही हुआ था लास्ट ईयर बिग बैश में। 188 बनाया था, यहाँ पे 166 बना के ऑल आउट हो गई थी टीम। यानी यहाँ पे पहले बैटिंग करने वाली टीम अच्छा कर सकती है, 180 के आसपास, 170 से 180 के आसपास स्कोर बनता हुआ आपको दिखेगा। पेसर्स ही यहाँ पे ज़्यादा विकेट्स लेते हैं, जैसे आपने देखा पीटर सिडल, कॉनवे, इसके अलावा थॉर्टन, ये सभी पेसर है, बाकी स्पिनर है। पहली इनिंग में आप देख सकते हो रिले मेरेडिथ, टॉम रॉजर, ये दोनों पेसर हैं, बोलैंड एंड ये मेनली पेसर्स को ही विकेट्स मिलते हैं। यहाँ पे जल्दी से बात कर लेते हैं दोनों टीम के स्क्वाड की, प्लेइंग 11 की, तो आपको सारी बातें क्लियर हो जाएंगी। सबसे पहले यहाँ पे बात कर लेते हैं होबार्ट हरिकेन्स के स्क्वाड की। तो 13 मेंबर का स्क्वाड इन्होंने अनाउंस किया है, जिसमें से मैं आपको बता देता हूँ कौन खेलेगा कौन नहीं खेलेगा। और आप सभी को पता है कि होबार्ट हरिकेन्स काफ़ी अच्छी टीम है, हर सीज़न अच्छा करती है। यहाँ पे आप देखोगे कि कुछ फॉरेन प्लेयर जो खेल रहे हैं, सदाब खान है, जिमी निसम है, क्रिस ट्रेमैन है, ये सभी यहाँ पे खेलेंगे। क्रिस ट्रेमैन नहीं, यहाँ पे जो फॉरेन प्लेयर की अगर मैं बात करूँ, सदाब खान आपको दिख रहे हैं, एंड इसके अलावा आपको आसिफ अली दिख रहे हैं, इसके अलावा आपको जिमी निसम दिख रहे हैं, ये यहाँ पे फॉरेन प्लेयर हैं। अब यहाँ पे इनकी प्लेइंग 11 भी मैं यहीं पे बता देता हूँ आपको। यहाँ पे ओपनिंग करने आएंगे डी शॉट, जनरली यही करते हैं, 4 ओवर बॉलिंग करते हैं, मैकडरमूथ के साथ ही ओपनिंग करने आएंगे। इसके बाद वन डाउन यहाँ पे बैटिंग करने आ सकते हैं मैथ्यू वेड, कई बार ये ओपनिंग भी करते हैं, लेकिन जब मैकडरमूथ खेलते हैं तो ये वन डाउन आते हैं। ये 3 प्लेयर हो गए। इसके बाद सी जोएल आपको नंबर 4 में बैटिंग करते हुए दिखेंगे। इसके बाद टिम डेविड आपको देखे दिखेंगे। इसके बाद सदाब खान है, पाकिस्तान के शानदार लेग स्पिनर है। इसके बाद जिमी निसम आपको खेलते हुए दिखेंगे। इसके बाद आसिफ अली खेल सकते हैं, पाकिस्तान के बैट्समैन हैं, लेकिन कभी अच्छा परफॉर्मेंस नहीं करते हैं। रिले मेरेडिथ शानदार डेथ ओवर स्पेशलिस्ट, इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके लिए। नाथन एलिस भी डेथ ओवर में बॉलिंग करते हैं, काफ़ी विकेट्स लेते हैं। इसके बाद बिली स्टेनलेक आपको खेलते हुए यहाँ पे दिख सकते हैं, बट बिली स्टेनलेक की अगर मैं बात करूँ तो स्क्वाड में इनको नहीं दिया हुआ है।
पहले ये स्क्वाड में थे, अभी फ़िलहाल ये स्क्वाड में नहीं दिख रहे हैं। तो यहाँ पे एक और प्लेयर खेल सकते हैं एज ए पेसर, पेरिस यहाँ पे खेल सकते हैं या तो ट्रेमन को यहाँ पे खिलाया जा सकता है। दोनों ही शानदार पेसर हैं। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं मेलबोर्न स्टार्स की। एक मैच ऑलरेडी ये खेल चुकी है, लेकिन इनके स्क्वाड में चेंज हुआ है। जो बर्न्स यहाँ पे नहीं खेलने वाले हैं, इंजरी की वजह से स्क्वाड में हटा दिए गए हैं। तो यहाँ पे आ, सैमर को शामिल किया गया स्क्वाड में, बट मुश्किल है कि ये प्लेइंग एलेवन में रहेंगे। तो ये इनका स्क्वाड आपको दिख रहा है एंड लगभग सेम प्लेइंग एलेवन रहेगी। अब मैं बात करता हूँ यहाँ पे ऑलरेडी एक मैच खेल चुकी है मेलबोर्न स्टार्स इस सीजन में, मात्र 122 रन बनाई थी, लेकिन इन्होंने बॉलिंग काफ़ी अच्छी की थी। बीसवें ओवर के लास्ट बॉल पे सिडनी थंडर ने इनको हराया था एक विकेट से। अब यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा, इनकी तरफ से बॉलिंग बहुत अच्छी हुई थी। यहाँ पे वेबस्टर ने दो विकेट, दो विकेट जाम्पा ने, तीन विकेट नाथन कल्टर नाइल ने और दो विकेट यहाँ पे ट्रेंट बोल्ट ने लिए थे। और चूँकि एमसीजी में तो विकेट्स ज़्यादा गिरते ही हैं, तो फिर यहाँ पे आपको ये सभी अच्छा कर सकते हैं। ल्यूक वुड भी शानदार पेसर है, ये भी अच्छा कर सकते हैं। इनको कम लोग लेंगे पहले मैच के परफॉर्मेंस के बेसिस पे। बैटिंग सेक्शन में कुछ लोग यहाँ पे खास नहीं कर पाए थे, जैसे कि टॉप ऑर्डर इनका बिल्कुल कोलैप्स हो गया, मेनली मार्कस स्टोइनिस कुछ नहीं कर पाए, इसलिए ज़्यादा ये टीम स्कोर नहीं बना पाई। तो इस मैच में अच्छा कर सकती है। अब यहाँ पे बात करते हैं dream11 team की। बहुत ही आसान है यहाँ पे टीम बनाना। यहाँ पे मैथ्यू वेड को आप ले सकते हो अगर आपको लेना है, फिर एक बॉलर आपको हटाना पड़ेगा, जो कि मैं रिकमेंड नहीं करूँगा। मैथ्यू वेड काफ़ी शानदार प्लेयर है, बड़ी इनिंग के लिए जाने जाते हैं। बेन मैकडरमुथ को आप बिल्कुल भी स्मॉल लीग में नहीं हटा सकते हो। जो क्लार्क हिट एंड मिस वाले प्लेयर हैं, ठीक ठाक प्लेयर है, आप चाहो तो इनको ट्राई कर सकते हो। फिर आपको दो बॉलर यहाँ से हटाना पड़ेगा अगर आपको इन दोनों को लेना है। अगर आपको लगता है मैकडरमुट फ्लॉप होंगे तो आप इनको हटा सकते हो, बट मैं रिकमेंड नहीं करूँगा। यहाँ पे अभी फ़िलहाल मैंने दो बैट्समैन लिए हैं, टिम डेविड और हिल्टन कार्टराइट। आपके पास जो ऑप्शन है ये अवेलेबल नहीं है, ये नहीं खेलेंगे। आसिफ अली काफ़ी नीचे बैटिंग करने आएंगे तो उतने इंपॉर्टेंट नहीं है। निक लार्किन को आप ट्राई कर सकते हो, सी ज्वेल नंबर चार पे आएंगे, ये ओपनिंग करने आएंगे, इनको ट्राई कर सकते हो। और यहाँ पे कोई भी ऑप्शन नहीं है, तो आपको जो प्लेयर अच्छा लगता है आप उनको ले सकते हो। डी शॉट, सदाब खान, ये दोनों इंपॉर्टेंट है। मार्कस स्टोइनिस ने कुछ खास किया नहीं था, पहले ये ओपनिंग करने आते थे, बट बाद में ये कुछ भी इन्होंने लास्ट मैच में बॉलिंग भी नहीं कराई थी। तो अगर ये फिट होते हैं हंड्रेड परसेंट तो खेलेंगे, वैसे तो स्क्वाड का हिस्सा है, तो चाहो तो ट्राई कर सकते हो। एंड इसके अलावा यहाँ पे जिमी निसम का ऑप्शन है, वेबस्टर का ऑप्शन है, ये भी चार ओवर बॉलिंग करा रहे हैं, ट्राई कर सकते हो। यहाँ पे Trent Boult, Adam Zampa, Nathan Coulter Nile, Riley Meredith और नाथन एलिस, ये चार पांचों प्लेयर इंपॉर्टेंट है। इन पांचों में से किसी को भी आप नहीं हटा सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे लिकोट का ऑप्शन है, अपने दिन पे ये भी अच्छा कर सकते हैं, काफ़ी तेज़ बॉलिंग कराते हैं। एंड यहाँ पे कोई भी अच्छा ऑप्शन अवेलेबल नहीं है, यहाँ पे खेल सकते हैं, इन दोनों में से कोई एक खेल सकता है। एंड इसके अलावा यहाँ पे कोई भी अच्छी पिक मेरे को नहीं दिखाई दे रही है। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट पिक हो सकते हैं मार्कस स्टोइनिस, अकेले दम पे मैच को विन करवा सकते हैं। एंड इसके अलावा यहाँ पे जिमी नीशम है, वेबस्टर है, ये तीन अच्छी पिक यहाँ पे अवेलेबल है। लेना है तो फिर बॉलर को सीधे सीधे आपको हटाना पड़ेगा। एक यहाँ पे पिक की अगर मैं बात करूँ तो कोई भी अच्छी पिक वैसे है नहीं, लेकिन फिर भी यहाँ पे मैं ओपनर को नहीं लेकर के निक लार्किंग के साथ जा रहा हूँ। नंबर चार में बैटिंग करने आएंगे। तो इस तरीके से यहाँ पे टीम बनी है। कैप्टन वाइस कैप्टन, कैप्टन आपको इनको बनाना है, वाइस कैप्टन आप बना सकते हो इनको, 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 ये सभी वाइस कैप्टन की चॉइस है। बॉलर में आप किसी को भी वाइस कैप्टन बना सकते हो, सभी अच्छी चॉइस है, क्योंकि बिग बैश लीग में सभी अच्छे प्लेयर खेलते हैं, तो वाइस कैप्टन तो आप किसी को भी बना सकते हो। कुछ बैट्समैन जो फॉर्म में नहीं है उनको आपको संभल करके कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना है। बात करते हैं पेड मेंबरशिप की, तो हमारा एकमात्र नंबर यही है जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, हर जगह लिखा हुआ है, nine one four zero two double three four seven four. Big Bash League just start हुई है, बड़ी बड़ी विनिंग्स आपने स्टार्टिंग के दो तीन मैचेज में ही हमारी देखने को मिली होगी। लंका प्रीमियर लीग का कल हमारा जैकपॉट मैच था जिसमें हमने अल्ट्रा क्लीन स्वीप किया, वो भी आपको देखने को मिला होगा। तो जो भी मैचेज हम टारगेट करते हैं, जो भी सीरीज हम टारगेट करते हैं, उसमें अल्टीमेटली हम प्रॉफिट में ही रहते हैं, क्योंकि हम लोग लिमिट में चलते हैं। कुछ रूल्स हमने बनाए हैं उसके अकॉर्डिंग इन्वेस्टमेंट करते हैं। आर पार की लड़ाई लड़ना हमको पसंद नहीं है कि जितना पैसा है सब लगा दो, चाहे तो जीतेंगे चाहे तो हारेंगे, तो ये काम अपने नहीं करते हैं, संभल के चलते हैं, सोच समझ करके आगे बढ़ते हैं। इसीलिए केवल हम ही विन नहीं करते हैं, हमारे मेंबर्स भी आसानी से विन करते हैं। मैं आपको विनिंग दिखाता हूँ। मॉर्निंग में साढ़े तीन बजे आप सभी को पता होगा इंग्लैंड वुमेन और विंडीज वुमेन का मैच था, जहाँ की आप विनिंग देख सकते हो। हमने यहाँ पे अठारह कॉन्टेस्ट ज्वाइन किए थे, पंद्रह कॉन्टेस्ट विन किए, छियानवे हज़ार रुपये प्रॉफिट हुआ। यहाँ पे लीग का स्क्रीनशॉट हमने डाला है पंद्रहों लीग का, जो कि आप यहाँ पे स्क्रॉल करके देख सकते हो। टीम की बात की जाए, ये हमारी टीम थी, आसानी से हमने विन किया। कैप्टन वाइस कैप्टन आप देख सकते हो। इसके अलावा मेंबर्स की विनिंग की बात करें, इन्होंने पंद्रह हज़ार लगा करके बीस हज़ार विन किया, इन्होंने तीन हज़ार लगा करके छः हज़ार विन किया, इन्होंने नौ हज़ार लगा करके पच्चीस हज़ार विन किया। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं इन्होंने दस हज़ार लगा करके बीस हज़ार, इन्होंने नौ हज़ार लगा करके साढ़े सत्ताईस हज़ार, आठ हज़ार लगा करके अट्ठाईस हज़ार, तीन हज़ार लगा करके बारह हज़ार आठ सौ, तीन हज़ार लगा करके छः हज़ार, पाँच कॉन्टेस्ट इन्होंने जीते हैं उन्नीस हज़ार आठ सौ, इन्होंने छः हज़ार लगा करके साढ़े बारह हज़ार, सात हज़ार लगा करके पंद्रह हज़ार, नौ हज़ार लगा करके बीस हज़ार। तो इस तरीके से बहुत सारे स्क्रीनशॉट हैं। हमने तो यहाँ पे कुछ डेमो के तौर पर डाले हुए हैं। हमारे सोलह हज़ार से ज़्यादा पेड मेंबर्स हैं। मॉर्निंग में साढ़े तीन बजे वाला मैच हमने टारगेट किया था। आप समझ सकते हो हम लोग कितनी मेहनत करते हैं मेंबर्स को विन करवाने के लिए। तो आप भी अगर बड़ा विन करना चाहते हो तो आप हमसे जुड़ सकते हो।
जो मैंने अभी Whatsapp नंबर बताया उस पर आप मैसेज करोगे तो आपको चार्जेज बता दिए जाएंगे। हमारे चार्ज मार्केट में सबसे ज़्यादा हाई है, विनिंग भी उसी के अकॉर्डिंग होती है। हर एक मैच में हम लोग इन्वेस्टमेंट नहीं करते हैं, जिसमें हमको लगता है हम विन कर सकते हैं न्यूज के अकॉर्डिंग, वही मैचेज हम टारगेट करते हैं। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। आपका होस्ट दोस्त Ankur is signing out, bye bye.